दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं एक बेहतरीन से House Design की। जैसा कि आप स्क्रीन पर देख रहे हैं, इसी मॉडल को डिस्कस करने वाले हैं और इसका साइज है 26 क्रॉस 34, 26 बाई चौंतीस फीट में मॉडल बना हुआ है और इसका पोर्च का दोस्तों एक्स्ट्रा डिजाइन है। तो आज हम इसी मॉडल को पूरा डिस्क्राइब करने वाले हैं आप लोगों के सामने। देख सकते हैं ये थ्री साइड दोस्तों ओपन था और इस वजह से मैंने चारों तरफ बाउंड्री वॉल और इसमें एक ग्रिल और इसका जो बालकनी है वो क्रिएट कर रखा है। काफ़ी खूबसूरत मॉडल बनकर रेडी हुआ है। फ्रंट में इसमें पोर्च है और साइड में इसका देख सकते हैं दोस्तों मैंने सारी विंडो वगैरह लगा रखी है, क्योंकि जहाँ पर पॉसिबिलिटी हो सकती थी विंडो विंडो के वहाँ हर जगह मैंने विंडो दिया है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर कितना फ्रंट एलिवेशन वगैरह साइड में। और सबसे पीछे की अगर बात करें तो दोस्तों सिर्फ ये मॉडल पीछे ही क्लोज्ड है, बाद बाकी थ्री साइड ओपन मॉडल ये है, पीछे किसी और की जगह या ज़मीन हो सकती है। तो ये पूरा मॉडल आज हम डिस्क्राइब करने वाले हैं आप लोगों के सामने 26 क्रॉस 34 में। तो बने रहिएगा इस वीडियो में। और आपको अगर इस प्रकार के मॉडल्स बनवाने हैं तो आप हमें कांटेक्ट कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में हमारा व्हाट्सअप नंबर दिया गया है या स्क्रीन पर भी हमारा व्हाट्सअप नंबर शो हो रहा है, आप मुझे कांटेक्ट कर सकते हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं इसके ग्राउंड फ्लोर फ्लोर की। तो ये दोस्त दोस्तों देख सकते हैं मैं ग्राउंड फ्लोर पर आ चुका हूँ और ये इसका स्टेयर्स है जहाँ से चढ़ेंगे। मेन डोर ये है जहाँ से आप एंट्री करेंगे और ये पिलर के ऊपर पूरा मकान दोस्तों आगे पोर्च बना हुआ है। तो मेन डोर से आप एंट्री करते हैं तो सबसे पहले आप आ जाते हैं डाइनिंग मतलब कि ओपन एरिया में। और ये एक गेस्ट रूम है, इसको मैंने अंदर से ही डोर दिया, बाहर से नहीं दिया है। और इधर फ्रंट में दो विंडो दिए हैं, साइड में भी एक विंडो दिया हुआ है मैंने। और उसके बाद जैसे आप आगे बढ़ते हैं तो आप देख सकते हैं यहाँ पर दोस्तों ये किचन एरिया है, जिसमें मैंने एक साइड से भी डोर दिया है, मतलब इधर से डोर, इधर से एक विंडो और सबसे बाहरी एरिया पर भी आपको एक मैंने विंडो दिया है, क्योंकि साइड में किसी और की ज़मीन नहीं है, आपकी ही ज़मीन है, मतलब जिसका मकान। इसका इस कॉर्नर पर भी एक बेहतरीन सा मास्टर बेडरूम मैंने बना कर दिया है, इसके लिए डोर। और इधर कॉर्नर पर दोस्तों एक स्टेयर्स है जो टर्न होकर वापस आएगी और ये लेट एंड बाथ है। और ये पूरा ओपन एरिया, डाइनिंग एरिया आप इसे बोल सकते हैं। और देख सकते हैं यहाँ पर भी तीन विंडो आपको देखने को मिलते हैं। फ्रंट में आपको विंडो वगैरह तो देखने को मिलेंगी ही, और साइड में भी प्रॉपर तरीके से विंडो, मतलब वेंटिलेशन की कोई भी प्रॉब्लम इस मकान में आपको देखने को नहीं मिलेगी। और ये पूरा पोर्च बेहतरीन सा मॉडल बनकर रेडी होता है ग्राउंड फ्लोर में। बात करते हैं इसके फर्स्ट फ्लोर की। तो जैसे दोस्तों फर्स्ट फ्लोर पर पहुंचता है पहुंचते हैं तो कोई भी अंदर मैंने चेंजमेंट नहीं किया है, वही दोनों बेडरूम है, वही किचन है, लेट बाथ, स्टेयर्स। और बस आपको जो चेंजमेंट हुआ है वो दोस्तों बालकनी में चेंजमेंट हुआ है। आप देख सकते हैं बालकनी आगे लगभग दो दो फुट चारों तरफ आगे निकाल कर बनाई है, जिस पे आपका प्रॉपर तरीके से देखिएगा बालकनी का डिजाइन आपको देखने को मिल रहा होगा। आगे भी बालकनी जो कि थोड़ी सी राउंड शेप में बनी हुई है, देख सकते हैं राउंड शेप में थोड़ी सी बालकनी है, इसका विशेष ध्यान रखिएगा। तो ये फर्स्ट फ्लोर भी आपका प्रॉपर तरीके से बनकर रेडी हो जाता है। बात करते हैं इसके लास्ट फ्लोर की। तो जैसे आप लास्ट फ्लोर पर पहुंचेंगे तो ये देखिए पूरा बाउंड्री वॉल चारों तरफ आपका, क्योंकि स्टेयर्स एक कॉर्नर पर है तो वहीं पर गुमटी बना दी। बाद बाकी पूरा आपका जो रूफ है, छत है, पूरा एक तरफ से ही आपका प्लेन रहता है। और ये एक बेहतरीन से बालकनी का डिजाइन वगैरह बनकर रेडी हो जाता है। तो कहीं ना कहीं एक बेहतरीन और सेपरेटेड मॉडल 26 और 36 में 34 में बनकर रेडी होता है। तो अगर आप भी ऐसा मॉडल चाहते हैं तो आप हमें कांटेक्ट कर सकते हैं। मैं पेड सर्विस चलाता हूँ। डिस्क्रिप्शन में हमारा व्हाट्सअप नंबर है, स्क्रीन पर भी हमारा व्हाट्सअप नंबर शो हो रहा है। वहाँ पर आपको 50% पेमेंट पहले करना होता है, 50 बाद में करना होता है, इसका विशेष ध्यान रखिएगा। तो आप केवल हमारे स्क्रीन पर दिए गए नंबर या व्हाट्सअप नंबर पर जो डिस्क्रिप्शन में दिया गया उसी पर कांटेक्ट करें, किसी अन्य नंबर पर बिल्कुल कांटेक्ट न करें, नहीं आपके साथ फ्रॉड होने की भी, भी संभावना है, इसका विशेष ध्यान रखें। Thanks for.